नमस्कार, real life recipe में आपका स्वागत है। आज हम बनाएँगे गोभी के पराठे। ये बहुत ही आसान रेसिपी है, एकदम आसान और नए तरीके से इसे मैं बनाना बताऊँगी। जब हम गोभी के पराठे फील करके बनाते हैं तो फट जाते हैं और सारा गोभी बाहर आ जाता है। इसमें ऐसा कोई झंझट नहीं है, आप डायरेक्ट आटा में ही गोभी को गूँध करके फिर ये पराठे बना सकते हैं। जल्दी और बहुत आसानी से बनने वाला है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं गोभी के पराठे। यहाँ पर मैंने एक बड़े साइज़ का फूल गोभी लिया है। गोभी को हम गुनगुने पानी में 10 से 15 मिनट के लिए छोड़ देंगे। गुनगुने पानी में धोने से जो भी जम्स है वो ख़त्म हो जाएँगे और ये थोड़े सॉफ्ट भी हो जाएँगे। 10 से 15 मिनट के बाद हम इसे पानी से निकाल लेंगे। गोभी को हमें उबालना बिल्कुल भी नहीं है, बस इसे गर्म पानी में कुछ देर के लिए रखना है। अब हम इसे गर्म पानी से बाहर निकाल लेंगे। मैंने सारे फूल गोभी को गर्म पानी से बाहर निकाल लिया है। अब हम इसे फिर से ठंडा पानी में अच्छी तरह से धो लेंगे। ठंडे पानी से धोने से फूल गोभी का जो कुकिंग का प्रोसेस है वो ख़त्म हो जाएगा और इसे कद्दूकस करने में भी आसानी होगी। अच्छी तरह से धो करके साफ़ कर लेंगे और इसे प्लेट में निकाल लेंगे। कुछ देर के लिए हम इसे प्लेट में रखेंगे जिससे कि इसका एक्स्ट्रा पानी निकल जाए। अब हम सारे फूल गोभी को कद्दूकस कर लेंगे। इसके लिए हम पतला वाला ग्रेटर का इस्तेमाल करेंगे। फूल गोभी को आप हैंड चॉप भी कर सकते हैं या फिर आपके पास वेजिटेबल चॉपर है तो उससे भी आप इसे चॉप कर सकते हैं। इस तरीके से हम फूल गोभी को कद्दूकस कर लेंगे। मैंने सारे फूल गोभी को कद्दूकस कर लिया है। इसका जो एक्स्ट्रा पार्ट है उसे निकाल कर अलग रख देंगे। इसमें डालने के लिए मैंने लिया है एक बारीक कटा हुआ प्याज, अदरक, लहसुन और हरी मिर्च का पेस्ट। इसे मैंने कूट करके लिया है। थोड़ा सा हरा धनिया। सारी चीज़ों को साइड में रखेंगे। यहाँ पर मैंने लिया है दो कप आटा। इसमें हम डालेंगे कद्दूकस किया हुआ फूल गोभी। अब हम इसमें डालेंगे बारीक कटा हुआ प्याज। एक मीडियम साइज़ का प्याज मैंने बारीक काट के लिया है। आठ से दस लहसुन की कलियाँ, एक इंच अदरक और दो तीन हरी मिर्च कूट करके लिया है। हरा धनिया इसे भी हम इसमें डालेंगे। आधा छोटा चम्मच हम इसमें डालेंगे हल्दी पाउडर, आधा छोटा चम्मच लाल मिर्च का पाउडर। तीखा आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। आधा छोटा चम्मच धनिया पाउडर। अब हम इसमें डालेंगे एक छोटा चम्मच अजवाइन, एक चौथाई छोटा चम्मच हम इसमें डालेंगे कलौंजी। अब हम इसमें डालेंगे स्वाद के अनुसार नमक।
एक बड़ा चम्मच हम इसमें डालेंगे रिफाइन, ये मोयन के लिए। इसकी जगह आप घी भी ले सकते हैं। सारी चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। पराठे में मोयन डालना बहुत ज़रूरी है, इसे ये सॉफ्ट बनकर तैयार होंगे। पानी का इस्तेमाल हम अभी बिल्कुल भी नहीं करेंगे। अभी हम इसे अच्छी तरह ऐसे ही मिक्स करेंगे। जब हमें लगे कि पानी की ज़रूरत है तब हम इसमें पानी को छिड़क करके फिर इसका हम आटा तैयार करेंगे, क्योंकि जो हमारा फूल गोभी है वो नमक डालने से पानी को छोड़ेगा। अब हम इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डाल करके इसका सख्त डो तैयार कर लेंगे। इसे हमें सॉफ्ट बिल्कुल भी नहीं बनाना है, थोड़ा हार्ड ही हम इसको गूँधेंगे, क्योंकि आप अगर सॉफ्ट आटा लगाते हैं तो फिर ये चिपकने लगेंगे और गोभी जो है सो नमक के साथ मिल करके पानी को छोड़ने लगेगा, इसलिए हम इसका सख्त आटा लगाएंगे। आटा हमारा गूँथ करके तैयार हो गया है। तो चलिए अब हम पराठा बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए हम लेंगे थोड़ा सा सूखा आटा। तवा को गर्म होने के लिए रखेंगे। जब तक तवा गर्म हो रहा है तब तक चलिए पराठा बेल लेते हैं। इसके लिए हम लेंगे एक बड़ा सा लोई, रोटी से दोगुना लोई हमें लेना है। हथेलियों के बीच रखकर इसे चिकना कर लेंगे। अब हम इस पर थोड़ा सा सूखा आटा लगाएंगे। इस तरीके से हम हथेलियों के बीच दबाते हुए उंगलियों की सहायता से इसको थोड़ा सा गोल बना लेंगे, जिससे हमें बेलने में आसानी होगी और इसका हम पराठा बेल करके तैयार कर लेंगे। पराठे को हमें ज़्यादा मोटा और ना ही ज़्यादा पतला बेलना है, मीडियम में हम इसको बेलेंगे। ये देखिए इसे हमें कितना मोटा रखना है, इतना मोटा आप इसे रख सकते हैं। चलिए अब हम दूसरे पराठे के लिए भी लोई बना करके तैयार कर लेते हैं। सेम प्रोसेस करते हुए हम हथेलियों के बीच इसे चिकना करते हुए बड़ा सा लोई बना करके तैयार कर लेंगे। इधर तवा भी हमारा अच्छी तरह गर्म हो गया है। अब हम तवे पे पराठे को डालेंगे। गैस का फ्लेम मीडियम पर रखेंगे। जब तक पराठा एक तरफ से पक रहा है तब तक हम दूसरा पराठा बेल करके तैयार कर लेंगे। जिस तरीके से हमने पहले वाले पराठे को बेला था उसी तरीके से इसे भी हम बेल लेंगे।
पराठे को मैंने अच्छे से बेल लिया है। इधर जो पहले वाला पराठा रखा था उसे हम पलट लेंगे। अब हम इसमें लगाएंगे घी। अगर आप चाहें तो रिफाइंड या फिर तेल भी लगा सकते हैं, या फिर आप बटर भी इसमें लगा करके बना सकते हैं।
घी को हम पराठे पर अच्छी तरह से लगा लेंगे और इसे हम पलट लेंगे। दूसरी तरफ भी हम घी लगा लेंगे। गैस का फ्लेम मीडियम पर रखेंगे और इसे अच्छी तरह से दोनों तरफ से पलट करके सेक लेंगे। अब हम इसे फिर से पलट करके दूसरी साइड भी अच्छी तरह से सेक लेंगे। तेज़ आंच पर आप पराठा बिल्कुल भी ना पकाएं, नहीं तो ये ऊपर ऊपर से जल जाएंगे और अंदर से कच्चे रह जाएंगे। इसलिए इसे हम सावधानी से मीडियम फ्लेम पे पलट पलट कर अच्छी तरह से सेक लेंगे। पराठा हमारा अच्छी तरह से सिक चुका है, ये गोल्डन हो गया है। अब हम इसे निकाल करके अलग प्लेट में रखेंगे।
दूसरे पराठे को हम इसी तरह सेम प्रोसेस करते हुए अच्छी तरह से पलट करके सेक लेंगे। एक तरफ़ से पराठा सीख चुका है, अब इसे हम पलट लेंगे। इस पराठे में भी हम अपने मनपसंद घी या तेल कुछ भी लगा लेंगे। जो भी आपको पसंद हो आप इसमें लगा सकते हैं। दोनों तरफ़ से पलट कर अच्छी तरह से घी लगाएँगे और मीडियम फ्लेम पर इसे भी हम गोल्डन होने तक अच्छी तरह से सेक लेंगे। दूसरा पराठा भी तैयार हो गया है, इसे भी हम निकाल लेंगे और सेम प्रोसेस करते हुए सारे पराठे को हम इसी तरह सेक लेंगे। तो लीजिए बनकर तैयार हो गया गोभी के पराठे, टेस्टी, हेल्दी और एकदम आसान तरीके से बनने वाला पराठा। तो देखा ना आपने कितने आसान तरीके से ये बनकर तैयार हो गया, ना इसे फील करने का झंझट, ना ही पराठे को फूटने का झंझट और ना ही चिपकने का। बहुत ही आसानी से और जल्दी बनकर तैयार हो गया। अगर आपको ये रेसिपी थोड़ा भी हेल्पफुल लगा हो तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और कमेंट्स करें और एक बार इस तरीके से इस पराठे को बना करके ज़रूर ट्राई करें। तो मिलते हैं अगले वीडियो में नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।